नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल TECHMECHguruji में। दोस्तों हम बात करेंगे RBI reserve bank of India के बारे में। दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं भारतीय रिजर्व बैंक में GRADE-B के लिए कुछ पोस्ट आई हुई हैं जिसके बाद हम करेंगे। यहाँ पर रिक्रूटमेंट दोस्तों आपका 2021 का है और यहाँ पर 322 पद रिक्त हैं जिसको भरना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम बात करेंगे RBI RECRUITMENT के बारे में। ऑफिशियल आपको ले चलेंगे RBI की Official website पर और वहाँ पर आपको दिखाएंगे कि एग्जाम क्राइटेरिया क्या होने वाला है, किस पोस्ट के लिए आपकी कितनी वैकेंसीज दी गई हैं, इसके अलावा एग्जाम फीस क्या होगा, एज लिमिट क्या होगी, क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए एग्जाम को देने के लिए यानी फॉर्म को अप्लाई करने के लिए क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, सब कुछ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं, अभी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, हमेशा नए नए अपडेट्स पाने के लिए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके NOTIFICATION BELL ICON को दबा दीजिएगा ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट हो, कोई नई इन्फॉर्मेशन हो, सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं और आपको ले चलते हैं Official website की तरफ। तो ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, ये आपका Official website है RBI का, जहां से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। देखिए opportunities dot R B I dot O R G dot in, यानी आप R B I dot O R G dot in पे भी जा सकते हैं। वहाँ पर आप जब पहले NOTIFICATION नंबर पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से NOTIFICATION पूरा ओपन हो जाएगा, जो कि आपका ऑफिशियली देखिए है, यहाँ पर लिखा गया है recruitment, recruitment of officer in GRADE-B general. और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस क्या है फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो देखिए आपका सबसे पहले हम बात करते हैं कि यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करते हैं और मोड ऑफ एप्लीकेशन की बात करते हैं। तो मोड ऑफ जो आपका एप्लीकेशन है, candidates are required to apply online only through the bank's website. आपको W W W dot R B I dot O R G dot in पर जाना है, ये आपका Official website है RBI का, और यहाँ से आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करना है। अगर हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में दोस्तों, कब आपका एग्जाम होगा, तो देखिए आपके तीन पोस्ट यहाँ पर दिए गए हैं, officer in GRADE-B D R general, इसके अलावा officers in GRADE-B D R D E P R के लिए, officer in GRADE-B D R D S I M के लिए। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं डी ई पी आर के बारे में, तो आपका ये है, अगर हम बात करते हैं इसका department of statistics and information management आपका डी एस आई एम है। इसके अलावा हम बात करते हैं डी ई पी आर का, तो department of economic and policy research, ये आपका सेकंड पॉइंट दे सकते हैं, थर्ड पॉइंट दे सकते हैं। पहला आपका साफ साफ मेंशन किया गया है कि officer in GRADE-B general के लिए है। अगर हम बात करते हैं फेज़ वन एग्जाम के बारे में जनरल के लिए, तो आपका देखिए फेज़ वन जो आपका एग्जाम होगा जनरल ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, जो कि 6 मार्च 2021 को होगा। इसके अलावा फेज़ सेकंड जो एग्जाम होगा वो होगा 1 अप्रैल 2021 को। आपको जो ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू होगा फॉर्म को अप्लाई करने का, वो 28 जनवरी, यानी कि दोस्तों आपका 28 जनवरी से शुरू होगा और ये 15 फरवरी तक चलने वाला है। 15 फरवरी से आपको उसके पहले आपको फॉर्म को अप्लाई कर लेना है। फिर बात करते हैं देखिए डी ई पी आर का, तो इसका जो फेज़ वन एग्जाम होगा वो 6 मार्च को होगा और पेपर सेकंड जो एग्जाम होगा, पेपर थर्ड जो एग्जाम होगा ऑनलाइन रिटन एग्जामिनेशन, वो आपका थर्टी थर्टी फर्स्ट मार्च को रखा गया है। फिर देखिए लास्ट आपका officer in GRADE-B D R D S I M post के लिए, इसमें पेपर फर्स्ट जो होगा वो 6 मार्च को ही होगा और 31 मार्च को भी इसका जो है सेकेंड और थर्ड पेपर आपका रखा जाएगा।
फिर देखिए हम आगे बढ़ते हैं इसी के सिलसिले में और देखिए अगर हम बात करते हैं डिटेल नोटिस के बारे में और आपका वैकेंसी कितना है उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो देखिए आपका यहाँ पे सबसे पहले पोस्ट की बात हम करेंगे जो, जो कि officer in grade B general के लिए है। वहाँ पर जो अनरिजर्व कैटेगरी होती है जनरल यूआर की बात करते हैं तो 108 पोस्ट हैं। शेड्यूल कास्ट के लिए यानी एससी के लिए 49 पोस्ट हैं, शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 27 है, ओबीसी यानी अदर बैकवर्ड क्लास के लिए 59 है, ईडब्ल्यूएस का 27 है। टोटल जो पोस्ट है आपके इस पद के लिए वो 270 है। फिर बात करते हैं officer in grade B D R D E P R के लिए है, उसका 13 पोस्ट जनरल का है, एससी का 5 पोस्ट है, एसटी का 3 पोस्ट है और ओबीसी का 6 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस का 2 पोस्ट है। टोटल यहाँ पे 29 पोस्ट हैं और दोस्तों पोस्ट में आपको वेरिएशन देखने को भी मिल सकता है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। फिर देखिए officers in grade B D R D S I M के लिए है, 9 पोस्ट जनरल के लिए है, एससी का 5 पोस्ट है, एसटी का पाँच पो-, पाँच पोस्ट है और देखिए ओबीसी का 3 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस का 1 पोस्ट है। टोटल जो पोस्ट है वो है 23। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 23 पोस्ट है। टोटल जो आपके पोस्ट हो जा रहे हैं twenty seven, two seventy plus twenty nine plus twenty three, तो यहाँ पर थ्री ट्वेंटी टू पोस्ट आपके टोटल कंप्लीट बन रहे हैं। और फिर देखिए हम आगे बात करेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। तो देखिए आपके यहाँ पे ग्रुप वाइज जो आपके एग्जाम्स होने वाले हैं, इसके अलावा फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए भी देखिए आपका कैटेगरी दे रखा है, कैटेगरी मेंशन कर रखा है, उसको आप देख लीजिएगा कि कौन सी कैटेगरी के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी है। फिर देखिए हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, तो आपका पहले हम बात करेंगे यहाँ पे एजुकेशनल एलिजिबिलिटी के बारे में। तो यहाँ पर देखिए मिनिमम जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए जनरल पोस्ट के लिए, यहाँ पर देखिए तो ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन, अगर आप ग्रेजुएशन है सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ तो आप एलिजिबल हैं। इसके अलावा S C S T candidate हैं या पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हैं, आपको पचास परसेंट पे भी आपकी एलिजिबिलिटी कंप्लीट मानी जाएगी। फिर देखिए इसके लिए अगर बात करते हैं तो इसका जो 55% आपका स्टैटिस्टिक्स में होनी चाहिए, यानी मैथमेटिक्स से आप अगर कर रखे हैं मास्टर डिग्री, इकोनॉमिक्स, इकोनॉमेट्रिक्स, इसके अलावा क्वांटिटेटिव इकोनॉमिक्स है, मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स है, इंटीग्रेटेड इकोनॉमिक्स कोर्स है, इस एक ये सब अगर आपके पास डिग्री है 55 मार्क्स के एग्रीगेट के साथ तो आप डी ई पी आर के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। फिर देखिए हम बात करते हैं D S D S I M post के लिए, तो मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए स्टैटिक्स से या फिर मैथमेटिकल स्टैटिक्स से, मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स से, इकोनॉमेट्रिक्स से, स्टैटिक्स एंड इन्फॉर्मेटिक्स से। और यहाँ पे देखिए अगर इस तरह से आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आप एलिजिबल हो जाएंगे D S I M post के लिए। ये तो आपका हो गया एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। और फिर अगर आगे हम बात करते हैं तो ये आपके एग्जाम सेंटर्स की लिस्ट है, इसको आप देख लीजिए कहाँ कहाँ पे आपके एग्जाम हो सकते हैं, पूरा आपका ये लिस्ट है देखिए। फिर दोस्तों हम इसके साथ साथ आगे बढ़ेंगे, देखिए स्क्रॉल डाउन करेंगे और देखेंगे आगे क्या है। अगर हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में तो आपको एप्लीकेशन फ़ीस कितना पेमेंट करना होगा फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस जो कि यूआर के कैंडिडेट्स होते हैं उनकी जो फीस है वो एट फिफ्टी रुपीज़ रखी गई है। इसके अलावा एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये का केवल चार्ज पे करना होगा। इसके अलावा स्टाफ अगर आप हैं तो फिर आपको नील यानी कोई भी फीस आपको पेमेंट नहीं करना होगा। ये पूरा आपका होगा, हो गया ये। अगर दोस्तों हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बाद एज लिमिट के बारे में, तो अभी हम एज लिमिट देख लेते हैं कि क्या एज लिमिट होनी चाहिए फॉर्म को अप्लाई करने के लिए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका एज लिमिट का सेक्शन है और देखिए एक candidate must have attain the age of 21 years and must not have attain the age of 30 years. यानी दोस्तों आपको 21 साल से 30 साल के बीच में अगर हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और जो आपका ये कैलकुलेशन होगा वो फर्स्ट जनवरी 2021 से लिया जाएगा, यानी 1 जनवरी 2021 से आप कंसीडर कर लीजिए। अगर आप इसमें बिलोंग करते हैं तो आप फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये पूरा आपका ऑफिशियल नोटिस था दोस्तों आरबीआई का। आरबीआई के Official website को विजिट कर लीजिएगा, वहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा। कोई भी नई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आपको लिंक में या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा आरबीआई के Official website का, वहाँ पर डायरेक्टली क्लिक करके आप Official website पर जा सकते हैं। ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी। वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा सभी फ्रेंड्स के पास। फिर मिलते हैं दोस्तों नए अपडेट नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।